प्रिय विद्यार्थियों, आज हम संस्कृत की आठवीं की पाठ्य पुस्तक रूचिरा भाग तीन के पाठ दो, जिसका नाम बिलस्य वाणी न कदापि में श्रुता को पढ़ रहे हैं, जिसका अर्थ है पाठ का कि बिल की वाणी मैंने कभी नहीं सुनी। इस पाठ का मुख्य उद्देश्य है कि हमें सावधान होकर के अपना कार्य करना चाहिए, हमें अपने जीवन में सावधानी बरतनी चाहिए। इसी पर यह पाठ देखिए इसे। कस्मिंश्चित वने खरनखरः नाम सिंह प्रतिवसति समय। कस्मिंश्चित, यहाँ पर यदि इसका संधि विच्छेद करें तो कस्मिन जमा चित, ये इसका संधि विच्छेद होगा। कस्मिंश्चित वने, किसी वन में खरनखरः नाम, खरनखर नाम का सिंह प्रतिवसति समय शेर रहता था। स कदाचित इतस्ततः परिभ्रमन् क्षुधार्तः न किंचिदपि आहारं प्राप्तवान्। एक बार इधर उधर इतस्ततः, इतः जमा ततः, इधर उधर परिभ्रमण घूमते हुए क्षुधार्तः भूख से व्याकुल, उसे न किंचित अपि आहारम, कुछ भी आहारम भोजन न प्राप्तवान, नहीं मिला। ततः तब सूर्यास्त समय, सूर्यास्त के समय एकाम महतिम गुहाम, एक बड़ी सी गुफा दृष्ट्वा देखकर स अचिंत्यत, उसने सोचा, नूनम एतस्याम, नूनम निश्चय ही, एतस्याम इस गुहायाम गुफा में, रात्रौ रात्रि में, कोऽपि, इसका संधि विच्छेद है कह जमा अपि, कोई भी या कोई जीव है जीव आगच्छति आता है। अतः इसलिए अत्रैव, इसका संधि विच्छेद करेंगे अत्र जमा एव, अतः इसलिए अत्रैव यहीं निगूढ़ो भूत्वा छिप कर, निगूढ़ो भूत्वा का अर्थ होगा छिप कर, तिष्ठामि बैठ जाता हूँ, इति ऐसा उसने सोचा। आगे देखिए, तस्मिन् अंतरे गुहायाः स्वामी दधिपुच्छः नाम श्रृगालः समागच्छत। इसका संधि विच्छेद होगा सम जमा आगच्छत।
तस्मिन अंतरे, इसी बीच, अंतरे मतलब बीच में, इसी बीच गुहायाः स्वामी, गुफा का स्वामी, दधिपुच्छ नाम, दधिपुच्छ नामक श्रृगाल है सियार समागच्छत आया। स च यावत, च मैंने और, स वह यावत पश्यति जैसे देखता है, तावत वैसे ही सिंह पद पद्धति शेर के पैरों के, सिंह पद शेर के पैरों के पद्धति निशान गुहायाम प्रविष्टा गुफा में प्रवेश होते हुए दृश्यते दिखाई देते हैं या दिखाई दे रहे हैं। न च बहिरागता, च मैंने और, न नहीं, बहिरागता, इसका संधि विच्छेद करेंगे, बहि शब्द है ये, बहि के बाद विसर्ग, बहि जमा आगता, बहि बाहर आगता आते हुए न दृश्यते दिखाई नहीं देते हैं। श्रृगाल है अचिंतित, सियार ने सोचा, अहो विनष्टो अस्मि, अहो अरे विनष्टो अस्मि मैं नष्ट हो गया हूँ, मैं मारा गया हूँ। नूनम निश्चय ही अस्मिन बिले इस बिल में सिंह है शेर अस्ति इति तर्कयामि, अस्ति जमा इति, देखिए अस्ति में यहाँ पर हर्षवी थी, उसके बाद हर्षवी दोनों का संधि विच्छेद किया, अस्ति जमा इति तो दीर्घ संधि हो गई, अस्ति इति तर्कयामि ऐसा मैं सोचता हूँ। तत् किम करवाणी, तो मुझे किम करवाणी क्या करना चाहिए, एवं विचिन्त्य ऐसा विचार कर दूरस्थ दूर खड़ा हुआ, रवम आवाज कर्तुम आरब्ध है करने लगा, भो बिल भो बिल अरे बिल अरे बिल, किम न समरसी क्या तुम्हें याद नहीं। अब तुम्हें की जो संस्कृत है वो समरसी, ये मध्यम पुरुष एक वचन है। यन मया, यहाँ पर ये यत तय था, यत मया त्वया सह समय है कृतो अस्ति, यन मया इकट्ठा किया तो यन मया बन गया कि तुम्हारे साथ मेरे द्वारा जो समय है कृतोस्ति शर्त रखी गई थी, यत कि यदा अहम, यदा जमा अहम, कि जब मैं बाह्यतः बाहर से प्रत्यागमिष्यामि, इसका संधि विच्छेद करेंगे प्रति जमा आगमिष्यामि, तो उपसर्ग लगने से प्रति जो है यहाँ पर उपसर्ग है, तो इसका अर्थ बदल जाता है कि वापिस लौटूंगा, तदा तब त्वम माम तुम मुझे आकरिष्यसि पुकारोगी या पुकारोगे, यदि त्वं माम न आह्वयसि, यदि तुम मुझे नहीं आह्वयसि पुकारते हो, तरही तो अहम मैं द्वितीयम बिलम दूसरे बिल में यास्यामि, यहाँ पर या धातु जाने के अर्थ में यास्यामि चला जाऊंगा इति ऐसा उसने सोचा। अथ इसके बाद एतच्छ्रुत्वा, अथ एतच्छ्रुत्वा, यहाँ पर इसका संधि विच्छेद करेंगे, एतत् जमा श्रुत्वा, यहाँ पर त के स्थान पर च हुआ और श्रय, श्रय में श उसके स्थान पर छ हुआ। एतच्छ्रुत्वा सिंह अचिंतत, अथ इसके बाद एतत् श्रुत्वा ऐसा सुनकर सिंह शेर ने अचिंतत सोचा, नूनम एषा निश्चय ही यह गुहा स्वामिन है गुफा स्वामिन है स्वामी का सदा हमेशा सम आह्वानम करोति उसका आह्वान करती है, उसको बुलाती है, परंतु लेकिन मद भयात मेरे भय के कारण या मेरे भय से न किंचित वदति कुछ भी नहीं बोल रही है। अथवा साधु इदम उच्यते, अथवा इसका संधि विच्छेद है साधु जमा इदम, साधुविदम तो साधु जमा इदम, अथवा इदम मैंने यह साधु ठीक ही उच्यते कहा गया है कि भय संत्रस्त मनसाम हस्तपाद आदि का क्रिया, कि जब व्यक्ति डर जाता है तो उसके हाथ पांव आदि की जो क्रियाएं हैं वो शिथिल हो जाती हैं। तो भय संत्रस्त मनसाम डरे हुए मनसाम मन वालों की हस्तपाद आदि का क्रिया हाथ पैर से संबंधित क्रियाएं परवर्तन्ते न वाणी च वेप्थुश्च अधिको भवेत, और च मैंने और वाणी अर्थात मुख से बोलना न प्रवर्तन्ते नहीं हुआ करता, वेप्थुश्च अधिको भवेत, वेप्तु होता है कंपन, अधिको भवेत कंपन भी अधिक होता है, क्योंकि जब व्यक्ति डर जाता है तो कंपन अधिक होती है। आगे देखिए, तदहम अस्य आह्वानम करोमि, यह है तत् जमा अहम, तो तय को दय हुआ, तदहम अस्य आह्वानम करोमि तो मैं इसका आह्वान करता हूं या इस गिद्दड़ को या इस सियार को बुलाता हूं, पुकारता हूं। एवं इस प्रकार सह बिले प्रविश्य वह बिल में प्रवेश करे के मैं भोज्यम, मैं मैंने मेरा, भोज्यम मैंने भोजन, भविष्यति बन जाएगा।
इत्थम विचार्य, ऐसा विचार कर सिंह शेर ने सहसा अचानक श्रृगालस्य सियार का आह्वान में क्रोध आह्वान किया। सिंहस्य उच्च गर्जना, उच्च गर्जन प्रतिध्वनिना, शेर की उच्च गर्जन प्रतिध्वनिना, ऊंची आवाज से प्रतिध्वनित सा गुहा, वह गुफा उच्च ही जोर से श्रृंगालम श्रिया श्रीगालम, यहाँ पर लिखा हुआ है श्रीगालम सियार का आव्यत आह्वान करती है। अनेन अन्यपि, इससे दूसरे अपि मैंने भी, पशुवः पशु भी, इससे दूसरे पशु भी भयभीतः भयभीत हो गए, अभवन हो गए अर्थात डर गए। श्रृगालोऽपि सियार भी, ततः वहां से दूरम दूर पलायमानः दौड़ते हुए इमम अपठत यह पढ़ने लगा। अनागतम, अब ये देखिए श्लोक दे रखा है यहाँ पर, अनागतम यह कुरुते स शोभते स सोच्यते यो न करोति अनागतम वने अतर संस्थस्य समागता जरा बिलस्य वाणी न कदापि में श्रुता। ये पाठ का जो शीर्षक वो अंत में वो लाइन। तो यहाँ श्लोक को देखिए, अनागतम यह कुरुते स शोभते, अनागतम का अर्थ होता है न आए हुए कष्ट को या आने वाले दुख को। जो प्राणी आने वाली विपत्ति को दूर करने का उपाय करता है स शोभते, वही शोभायमान होता है, वही शोभा पाता है। स सोच्यते यो न करोति अनागतम, जो आने वाली विपत्ति को दूर करने का उपाय न सोच्यते नहीं करता, स वह शोक करने योग्य होता है, अर्थात उसे दुख उठाने ही पड़ते हैं। वने अत्र संस्थस्य समागता जरा, इस वन में, अत्र यहाँ, वने वन में, संस्थस्य रहते हुए, समागता जरा, जरा करता है बुढ़ापा, समागता समजमा आगता कि बुढ़ापा आ गया है, परंतु बिलस्य वाणी न कदापि में श्रुता, परंतु मैंने कभी भी बिल की आवाज नहीं सुनी। अर्थात आज बिल से आवाज आई है तो यह बिल अवश्य ही विपत्ति का घर बन चुका है, यहाँ से दूर चले जाने में ही भलाई है। तो ये जो पाठ का शीर्षक था कि मैंने कभी बिल की वाणी नहीं सुनी, इस संदर्भ में ये इसका सारांश है कि हमें सावधान रहना चाहिए। आगे हम इसका अभ्यास करते हैं।
पहला प्रश्न है, उच्चारणम कुरुत। देखिए ये आप बच्चे स्वयं भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसका अभ्यास आपको करा रहा हूं। पहला शब्द यहां पर लिखा हुआ है कस्मिंश्चित क्षुधार्तः सिंह पद पदते ही विचिन्त्य एतच्छ्रुत्वा सम आह्वानम साधवीदम भय संत्रस्त मनसाम प्रतिध्वनि। आगे प्रश्न संख्या दो, एक पदेन उत्तरम लिखत, कि एक पद के द्वारा आप जो है ना इसका उत्तर लिखेंगे, एक शब्द। जैसे पहला प्रश्न है क सिंहस्य नाम किम, तो इसका अर्थ है कि शेर का नाम क्या है। अभी आपने पढ़ा है खर नखर है। ख गुहायाः स्वामी कह आसीत, कि गुफा का स्वामी कौन था। इसका उत्तर होगा श्रीगाल है, शियार। ग सिंह है कस्मिन समय गुहायाः समीपे आगतः, शेर किस समय गुहा, गुफा के समीप आया। तो इसका उत्तर होगा सूर्यास्त समय, सूर्यास्त के समय। घ हस्तपाद आदि का क्रिया के शाम न प्रवर्तन्ते, के हाथ पांव आदि क्रियाएं के शाम किन की न प्रवर्तन्ते नहीं चलती। तो इसका उत्तर होगा भय संत्रस्त मनसाम, डरे हुए मन वालों की। अंगय गुहा केन प्रतिध्वनिता, कि गुफा किसके द्वारा प्रतिध्वनिता यानी कि ऊंची आवाज में गूंज उठी थी। तो यहां पर उत्तर होगा सिंह गर्जनेन, शेर की गर्जना करने से। आगे प्रश्न संख्या तीन, पूर्ण वाक्य अनुत्तरत। अब आपने इन प्रश्नों के पूरे वाक्य में उत्तर देने हैं। क खरनखर है कुत्र प्रतिवस्ति समय, कि खरनखर कहाँ रहता था। तो इसका उत्तर होगा खरनखर है एकस्मिन वने प्रतिवस्ति समय। ख महतीम गुहाम दृष्ट्वा सिंह किम अचिंतत, बड़ी गुफा को देखकर शेर ने क्या सोचा। तो इसका उत्तर होगा महतीम गुहाम दृष्ट्वा सिंह अचिंत्यत नूनम अत्र कोऽपि जीवः रात्रौ आगस्ति। तो बड़ी गुफा को देखकर शेर ने सोचा निश्चय ही इस गुफा में कोई जीव रात को आता है। गए श्रृगाल है किम अचिंतत, सियार ने क्या सोचा। इसका उत्तर होगा श्रृगाल है चिंतत नूनम अस्मिन बिले सिंह अस्ति, के निश्चय ही इस बिल में शेर है। घ श्रृगालः कुत्र पलायितः? शेर कहाँ दौड़ गया? श्रृगालः, उत्तर होगा इसका, श्रृगालः दूरे पलायितः, श्रृगाल दूर दौड़ गया। अंग गुहा समीपम आगत्य श्रृगालः किं पश्यति? कि गुफा के समीप आकर श्रृगाल क्या देखता है? तो इसका उत्तर होगा गुहा समीपम आगत्य श्रृगालः पश्यति यत् अत्र अस्मिन् बिले सिंह अस्ति। च इसका प्रश्न है कह शोभते, कि कौन शोभा पाता है? तो इसका उत्तर होगा यह अनागतम कुरुते स शोभते, जो आने वाली विपत्ति को दूर करने का उपाय करता है वही शोभा पाता है। आगे प्रश्न संख्या चार, रेखांकितानि रेखांकित पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणं कुरुत, के रेखांकित पदों का सहारा लेकर के प्रश्न निर्माणं कुरुत, प्रश्न निर्माण करें। क क्षुधारतः, इसको अंडरलाइन किया है। सिंह कुत्रापि आहारम न प्राप्तवान, तो यहाँ पर इसके स्थान पर आ जाएगा कह, और वाक्य होगा कह सिंह कुत्रापि आहारम न प्राप्तवान, बाद में प्रश्न चिन्ह। ख दधिपुच्छ, ये भी अंडरलाइन है। नाम श्रृगाल है गुहाया स्वामी आसीत, तो दधिपुच्छ इसके स्थान पर भी कह आ जाएगा। आगे नाम श्रृगाल है गुहाया स्वामी आसीत, बाद में प्रश्न चिन्ह। ग एषा गुहा स्वामिनः, इसको अंडरलाइन किया हुआ है। सदा आह्वानम करोति, तो स्वामिनः के स्थान पर आ जाएगा कस्य, एषा गुहा कस्य सदा आह्वानम करोति, बाद में प्रश्न चिन्ह। घ भय संत्रस्त मनसाम हस्तपाद आदि कहा, इसको अंडरलाइन किया हुआ है। क्रिया न प्रवर्तन्ते, यहाँ पर इसके स्थान पर कहा बहुवचन शब्द है स्त्रीलिंग का, तो भय संत्रस्त मनसाम कहा क्रिया न प्रवर्तन्ते। अंग आह्वानेन श्रृगाल है बिले, यहाँ पर बिले इस शब्द को अंडरलाइन किया हुआ है। प्रविश्य सिंहस्य भोज्यम भविष्यति, तो यहाँ पर प्रश्न निर्माण शब्द में हम करेंगे आवेन आह्वानेन श्रृगाल है बिले के स्थान पर आ जाएगा कुत्र प्रविश्य सिंहस्य भोज्यम भविष्यति, बाद में प्रश्न चिन्ह।
प्रश्न संख्या पांच, घटनाक्रमानुसार वाक्यानि लिखत, के घटनाक्रम से वाक्यों को लिखिए। देखिए ये पाठ के आगे पीछे के जो वाक्य हैं इनको हमने क्रम से लगाना है कि कौन सा वाक्य पहले आएगा। तो यहाँ पर देखिए वाक्यों को। क गुहाया स्वामी दधिपुच्छः नाम शृगालः समगच्छत्। ख सिंह एकां महतीं गुहाम अपश्यत्। ग परिभ्रमण सिंहः क्षुधार्तो जातः। घ दूरस्थः शृगालः रवं कर्तुम् आरब्धः। अंग सिंहः शृगालस्य आह्वानम् अकरोत्। च दूरं पलायमानः शृगालः श्लोकम् अपठत्। छ गुहायां कोऽपि अस्ति इति शृगालस्य विचारः। तो हमने इसको घटनाक्रम के अनुसार लिखना है। क्रम से इन वाक्यों को लिखेंगे तो पहले नंबर पर जो ग भाग पर लिखा हुआ है वो वाक्य होगा कि परिभ्रमण सिंह क्षुधार्तो जाता है, घूमता हुआ शेर क्षुधार्तो जाता है कि भूख से व्याकुल हुआ। नंबर दो पर ख वाला वाक्य है, सिंह एका महतिम गुफा गुहाम अपश्यत, शेर ने एक बड़ी गुफा को देखा। नंबर तीन पर क वाला वाक्य है, गुहाया स्वामी दधिपुच्छ नाम श्रृगाल है समगच्छत, गुफा का स्वामी दधिपुच्छ नाम का श्रृगाल आया। नंबर चार पर जो वाक्य है छह लास्ट का, गुहायाम कोऽपि अस्ति इति शृगालस्य विचारः, कि गुफा में कोई है ऐसा सियार ने विचार किया। नंबर पांच घ दूरस्थ श्रृगाल है रवम कर्तुम आरब्धा, कि दूर खड़ा हुआ सियार आवाज करने लगा। नंबर छः अंग सिंह श्रृगालस्य आह्वानम अकरोत्, कि शेर ने सियार का आह्वान किया। नंबर सात जो अंत में जो वाक्य बचा हमारे पास वो है च, कि दूरम पलायमान है श्रृगाल है श्लोकम अपठत, दूर भागते हुए सियार ने यह श्लोक पढ़ा। प्रश्न संख्या छः यथा निर्देशम उत्तरत, कि एकाम महतीम गुहाम दृष्ट्वा स चिंतित अस्मिन् वाक्ये कति विशेषण पदानि संख्या सह पदानि अपि लिखत। तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा द्वे विशेषण पदे, दो इसमें विशेषण पद हैं, एकाम और महतिम।
ख, तदहम अस्य आह्वानं करोमि, अत्र अहम इति पदम कस्मै प्रयुक्तम, कि यहाँ पर जो अहम जो शब्द है वो किसके लिए प्रयोग हुआ है, तो इसका उत्तर होगा सिंहाय प्रयुक्तम, शेर के लिए। ग, यदि त्वं माम न आह्वयिष्यसि, कि यदि तुम मेरा आह्वान नहीं करोगे, अस्मिन वाक्ये कर्तृपदम किम, इस वाक्य में कर्तृपद कौन सा है, कि सब्जेक्ट कौन सा है, तो इसमें आ जाएगा त्वम। घ, सिंह पद पद्धति गुहायां प्रविष्टा दृश्यते, कि शेर के पैरों के निशान गुहा में प्रवेश होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अस्मिन वाक्ये क्रियापदम किम, इस वाक्य में क्रिया पद कौन सा है अर्थात धातु रूप कौन सा है, तो इसमें आएगा दृश्यते। अंग वने संस्तस्य समागता जरा, कि वन में रहते हुए मेरा बुढ़ापा आ गया है, इसका अर्थ ये बनता है। अस्मिन वाक्य अव्यय पदम किम, इस वाक्य में अव्यय पद कौन सा है। अव्यय पद अर्थात जो किसी भी वचन में किसी भी लिंग में परिवर्तन नहीं होता, तो इसमें यहाँ पर जो वाक्य वो शब्द है अव्यय पद अत्र। प्रश्न संख्या सात, मंजूषातः अव्ययपदानि चित्वा रिक्त स्थानानि पूर्यत, के मंजूषा से अव्यय पदों को चुन करके खाली स्थान भरें। अभी अव्यय पद दे रखे हैं, कश्चन, दूरे, नीचई, यदा, तदा, यदि, तर्हि, परम, च, सहसा। अब इनकी सहायता से हमने खाली स्थान भरने हैं, इस कहानी को पूरा करना है। देखिए कहानी दे रखी है, एकस्मिन वने, तो यहाँ पर खाली स्थान आ जाएगा कश्चन, व्याध है जालम विस्तीर्य, आगे खाली स्थान आ जाएगा दूरे स्थित है, कि किसी वन में कोई कश्चन मैंने कोई व्याध शिकारी जालम विस्तीर्य जाल फैलाकर दूरे स्थित है, दूर खड़ा हो गया। क्रमशः आकाशात सपरिवार है कपोतराज है, क्रम से आकाश से सपरिवार कपोतराज यहां पर आ जाएगा नीचे ही आगच्छत, नीचे आया। आगे खाली स्थान यहां पर आ जाएगा यदा, यदा कपोतः तंडुलान अपश्यन, जब कबूतरों ने तंडुलान चावलों को अपश्यन देखा, आगे खालिस्तान में आ जाएगा तदा, तदा तब तेषाम लोभो जाता है, उनके मन में लोभ उत्पन्न हो गया। परम परंतु राजा सहमत न आसीत, राजा सहमत नहीं था। तस्य युक्ति ही आसीत, उसकी उक्ति थी या उसका विचार था। यहाँ पर खालिस्तान में यदि, यदि वने कोऽपि मनुष्यः नास्ति, यदि वन में कोई मनुष्य नहीं है, तरही खालिस्तान में क्या आ जाएगा तरही, तरही तो कुतः तंडुला नाम संभव है कि चावल, चावलों का यहाँ होना कैसे संभव है। आगे खालिस्तान में, खालिस्तान में परम राज्ञः उपदेशम अस्वीकृत्य कपोतः तंडुलान खादितुं प्रवृत्तः जाले, आगे खालिस्तान में आ जाएगा च निपतितः, अतः उक्तम, इसलिए कहा गया है, खालिस्तान में आ जाएगा सहसा विदधीत न क्रियाम, के बिना सोचे समझे कार्य नहीं करना चाहिए, इसका अर्थ होता है। तो आप यदि इस चैनल पर पहली बार जुड़े हों तो इसे Subscribe कीजिए, वीडियो को Like और शेयर कीजिए।